बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम FRIENDS, कैसे हैं आप सब? Welcome to my channel Cooking and Vlogging. I hope आप सब बहुत अच्छे से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी ठीक ठाक। आज हम बनाने वाले हैं चिकन मलाई बोटी की रेसिपी। ये रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, यम्मी और डिलीशियस होती है। तो इस रमज़ान आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें और इन्जॉय करें। तो आज मैं इसे बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही झटपट बनाना सिखाऊंगी। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स। अगर आपको मेरी रेसिपीज़ अच्छी लगती हैं तो इसे लाइक करें, FRIENDS और फैमिली में शेयर करें। और अगर अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस करें ताकि आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। चिकन मलाई बोटी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने ली हूँ 600 ग्राम बोनलेस चिकन और इसे मैंने धोकर छन्नी में रख दिया था ताकि इसका सारा पानी निकल जाए। आप ध्यान रखें कि चिकन में पानी ज़रा भी ना हो, इसे पहले से रख दें कि इसका सारा पानी ड्राई हो जाए। और यहाँ पर मैंने लिया है अमूल फ्रेश क्रीम, इसे मैंने थ्री टेबल स्पून लिया है। हम लेंगे three tablespoon Amul fresh cream और थ्री टेबल स्पून ही लेंगे गाढ़ा दही। और यहाँ पर मैंने लिया one and half table spoon नींबू का रस। और यहाँ पर मैंने लिया था नौ हरी मिर्चों को और इसे मैंने दरदरा सा पीस लिया है। इसका बारीक पेस्ट बनाकर नहीं डालना है, हमें इसे दरदरा सा पीस लेना है। नहीं तो अगर हम इसे दरदरा सा नहीं पीसेंगे, पेस्ट बनाकर डालेंगे तो हमारी मलाई बोटी ग्रीन हो जाएगी, वाइट नहीं रहेगी। और यहाँ पर मैंने लिया है नमक। नमक और मिर्चें आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालें। यहाँ पर मैंने वन एंड हाफ टी स्पून नमक ली हूँ और वन टेबल स्पून अदरक लहसुन का पेस्ट, वन टी स्पून गरम मसाला पाउडर और वन टीस्पून ही ली हूँ मैंने काली मिर्च का पाउडर। और इसमें हम डालेंगे बाइंडिंग के लिए वन टेबल स्पून कॉर्नफ्लावर। और यहाँ पर मैंने ली हूँ one tablespoon vegetable oil. तो अब हम लेंगे एक बाउल और उसमें सारा चिकन डाल देंगे और चिकन डालने के बाद इसमें हम सारे मसाले डाल देंगे। और यहाँ पर मैंने डाल दी हूँ दरदरी सी पिसी हुई हरी मिर्च, लेमन जूस, दही और फ्रेश क्रीम। और जो हमने प्लेट में काली मिर्च, गरम मसाला, अदरक लहसुन का पेस्ट और कॉर्नफ्लावर, नमक रखा था उसे भी डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसमें मैंने डाल दिया है वन टेबल स्पून ऑयल। और इन सारी चीज़ों को हम बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और इसे अच्छे से मिक्स कर लेने के बाद मैं इसे ढक्कन ढक कर पाँच से छः घंटे के लिए मैं इसे मैरिनेट होने के लिए रख दूँगी। अगर आपके पास वक्त कम है तो आप इसे दो घंटा भी मैरिनेट कर सकते हैं और अगर आपके पास वक्त ज़्यादा है तो आप इसे रात भर रख दें मैरिनेट होने के लिए। जितना ज़्यादा इसका मैरिनेशन टाइम होगा उतनी ही ज़्यादा ये चिकन अंदर से जूसी और टेस्टी बनेगी, चीवी नहीं होगी। तो मैं इसे ढककर रात भर के लिए रख दूँगी मैरिनेट होने के लिए। और इस मलाई बोटी को मैंने रात भर के लिए फ्रिज में रख दिया था और अब ये देखिए मैंने इसे फ्रिज से बाहर निकाल लिया है और ये काफ़ी अच्छे से मैरिनेट हो चुकी है। और यहाँ पर मैंने लिया है कांडी। इस तरह की जो कांडी आती है वो हम ले लेंगे और एक एक पीस लेकर हम इस कांडी में अरेंज कर देंगे। तो ये देखिए जिस तरह से मैं मलाई बोटी लगा रही हूँ कांडी में, आप इस तरह से भी अरेंज कर सकते हैं और आप सिंपली भी अरेंज कर सकते हैं। तो मैं सारी मलाई बोटी बनाकर रेडी कर लूँगी, फिर आपको दिखाती हूँ। बस इसी तरह से मैं सारी मलाई बोटी बनाकर रेडी कर लूँगी। तो सारी मलाई बोटी को मैंने कांडी में अरेंज कर लिया है। ये देखिए इतनी सारी मलाई बोटी बनकर तैयार है। ये 600 ग्राम चिकन थी, उसमें इतनी सारी हमारी कांडी मलाई बोटी बनकर तैयार है। और ये चिकन बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और डिलीशियस होती है। तो आप इस रमज़ान इफ़्तार में इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। ये आपको और आपके घर वालों को सबको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। और आप इसे इस तरह से एक महीने के लिए फ्रिज में स्टोर भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने ली हुई एक प्लास्टिक की थैली, आप चाहें तो ज़िप लॉक बैग भी ले सकते हैं। अगर आपके पास ज़िप लॉक बैग है तो उसमें रखें, वरना इस तरह की प्लास्टिक आसानी से मार्केट में मिल जाती है। तो आप इस तरह की प्लास्टिक की थैली ले लें और उसके अंदर जितनी भी कांडी आसानी से आ जाए हम उससे रख देंगे। तो ये देखिए इसमें चार कांडी आ चुकी है। मैं इसे रख कर और फोल्ड करके इस तरह से रख दूँगी। इस तरह से करके हम इसे फ्रीज़र में एक महीने के लिए स्टोर कर सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगा। तो सारी मलाई बोटी को मैं इसी तरह से प्लास्टिक की थैली में डालकर इसे फ्रीज़ कर लूँगी। तो ये देखिए सारी मलाई बोटी को मैंने प्लास्टिक की थैली में डालकर रख लिया है और मैं इसे इसी तरह से फ्रीज़र में फ्रीज़ कर लूँगी। और इसके फ्रीज़ होने के बाद मैं इसे एक डब्बे में रख कर फ्रीज़र में रख दूँगी। और ये एक महीने तक ख़राब नहीं होती। जब भी आपको इसे पकाना हो आप इसे आधा घंटा पहले निकालें और आप इसे पका लें। इसका टेस्ट बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। तो ये देखिए ये मैंने फ्रोज़न ही मलाई बोटी ली है और इसे पैन में डाल दिया है। थोड़ा सा ऑयल डालकर पैन में और सारी मलाई बोटी को रख दी है जितनी मुझे अभी पकानी है।
और मैं इसके ऊपर ढक्कन लगाकर पाँच से छः मिनट लो फ्लेम पर पका लूँगी। और पाँच से छः मिनट के बाद जब मैंने देखा है तो इसमें काफ़ी पानी रिलीज़ हुआ है। और अब मैं सारी कांडी मलाई बोटी को टर्न कर दूँगी। टर्न करने के बाद मैं इसे ढककर फिर से पाँच मिनट के लिए लो फ्लेम पर दूसरी साइड से भी पका लूँगी। तो मैंने इसे ढककर छः से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर पका लिया है। तो देखिए इसका सारा पानी भी ड्राई हो चुका है। मैं फिर से सारी मलाई बोटी की कांडी को पलट दूँगी और पलट कर इसे एक ग्रिल मार्क्स आने तक का पका लूँगी। इस पर लाइट गोल्डन ग्रिल मार्क्स आ जाएगा तब तक का मैं इसे अलट पलट कर दोनों साइड से पका लूँगी। तो ये देखिए चिकन पे काफ़ी अच्छा गोल्डन ग्रिल मार्क्स आ चुका है और ये चिकन बनकर रेडी है। और इसे और भी अच्छा टेस्टी फ्लेवर देने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है एक कोयला गरम करके और उसके ऊपर मैं डाल दूँगी थोड़ा सा बटर और इसे ढक दूँगी ताकि इसके अंदर बहुत ही अच्छा एक स्मोकी फ्लेवर आ जाए। ये चिकन बहुत ही ज़्यादा और भी टेस्टी हो जाएगी। और इस कोयले का धुआँ खुद से ख़त्म होने के बाद मैं इसे डिश आउट कर लूँगी। तो ये देखिए मैंने इसे डिश आउट कर लिया है। तो ये देखिए, देखने में ही कितनी ज़्यादा ब्यूटीफुल लग रही है ये चिकन मलाई बोटी और ये खाने में तो उससे भी ज़्यादा टेस्टी है। तो इस रमज़ान आप इफ़्तार में ज़रूर इस रेसिपी को ट्राई करें और मुझे कमेंट्स करके बताएँ कि आपकी ये रेसिपी कैसी बनी। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि आपको यहाँ पर और भी ऐसी टेस्टी डिशेस देखने को मिलती रहेंगी। तो फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अपना बहुत बहुत ध्यान रखिएगा और मुझे भी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।